जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्फ स्टेडी किलासे स्विस सुमिजन यूटूब चैनल में सुसात्यों स्टार्ड हो चुका है आज का इस सेशन शवी शाती आजाएं और एक बार वीडियो को लाइक कर दें ठीक है शवी लोग आ गये हैं तो फटापट से कमेंट में बताएंगे और आज देखते हैं कौन कितने नंबर ला पाता है ठीक है तो पदमाबत की रचना किस सासक के सासन काल में हुई है ये है आपका पहला कॉस्चन तो सभी को बताना है फटापट से और अपने नंबर देखते जाना है कौन कितने नंबर को कवर कर पाता है किस के आते हैं कितने नंबर पदमाबत की रचना किस सासक के काल में हुई है ये आपको बताना है तब आपका उत्तर यहाँ पर क्या चला जाएगा क्या चला जाएगा उत्तर चला जाएगा सेर साहशूरी सेर साहशूरी यानि कि आपका जो सी नंबर है सी नंबर है बिलकुट शाही है ठीक है पदमाबत की रचना किस सासक के सासन काल में हुई है सेर साहशूरी के बहुत बढ़ जा एक नार ने अचरज किया साप मार पिंजर में दिया कि किसकी पंग्ती है बताए किसकी पंग्ती है एक नार ने अचरज किया साप मार पिंजरे में दिया किसकी पंग्ती है अमीर अमीर कुसरो की बिध्यापती की भारतेंदू की या फिर चंदवरदाई की एक नार ने अचरज किया साप मार पिंजरे में दिया और सबी लोगों को पता है कि सर ये जो पंग्ती है अमीर कुसरो की ठीक है ये आपका एक नम्मर बिल्कु सही हो जाएगा एक खड़ी वोली के प्रथम कभी माने जाती है अमीर कुसरो है ना इनको याद रखेंगे और दोस्तो आदिकाल की अंतिम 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 अवस्ता के ये कभी माने जाते हैं ठीक है ये नम्मर आपका सही है कैमास बद प्रसंग ये किस रचना में है कैमास बद प्रसंग किस रचना में है प्रश इस अफ़ी लोग भी अपना नाम अगर हिंदी में लखेंगे टो और मजा आएगा मैंने कई बार बताया है कि अपनी अफनी आईडी शवी लोग हिंदी में बना लो थीक है कैमास बद प्रिमन की क 수 रचना में हैं यह आपको बताना है तीन नमबर तीन नमबर आपको बताना है 선택 है और प्रश्ण किरमांक तीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा की संर एक कैमास बद जो है ये प्रतिवी राज राज रासो यानि ली नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा बहुत बढ़िया बैरी गोडान सरंगला कोस्चन देखो आदी काल को अपवरेंस काल किस ने कहा है बहुत अच्छा कोस्चन है आदी काल को अपन ने देखा तब बीर गाता काल राम चंदर शुकले ने बीजब अपन काल महावी परसाद दुवेदी ने ठीक है सिद्ध सामंत काल राहुल सांकरित्या इनने अब यहां पर अपवरेंस काल आप से कहा गया अपवरेंस काल किस ने कहा है यह प्रश्न किरमांग चार का अंसर और चार में अपवरेंस काल तो आपको यहां पर सही उत्तर हो जाएगा क्या नंबर हो जाएगा कि सर अपवरेंस काल धीरेंद बर्माने जी भी कहा है अपने पड़ा था ना धीरे से गोली मारो ठीक है बहुत बढ़िया अंगला क्वेस्टन हिंदी भासा में लिखा गया हिंदी साहित का पहला इतिहास कौन सा है हिंदी साहित का लुचनातमक इतिहास दे मौडन बर्नाकुल लिटरेचर आफ हिंदोस्तान मिश्र बंदू बिनोध या फिर सियो सेह सरोज हिंदी भासा में लिखा गया हिंदी साहित का पहला इतिहास कौन सा है रशने किरमांक पांच का उत्तर बताना है और पांच में आपने लगा दिया कि सर यहां पर आपको उ रचनाकार कौन हैं तो सेह सेंगर हैं ठीक है आपको याद रखे ना और इसका रचनाकाल भी आपको कमेंट में लिखना है बिलकुर शही आंसर बता रहे हैं आप लोग बहुत बढ़िया अंगला क्वेस्चन महाबीर परसाद दुवेदी ने आदी काल को क्या संग्या दी अदी काल को क्या संग्या दी प्रश्न किरमांक छे का आंसर आपको महाबीर परसाद दुवेदी ने बहुत अच्छा क्वेस्चन है पूछा ही जाता है लगबख सभी से बनेगा है ना महाबीर का पूछा है तो महाबीर का अपन को पता है कि सर महाबीर ने तो अहिंसा के ब 22 से क्या बनेगा? 22 बपन काल 22 बपन काल ओपन रा-दोवेदी ठीक है? तो यहाँ पर 6 नमबर का एए कौन बता रहा हैं? कलपना वर्माजी 6 का एए बता रही है आदी काल और कौन बता रहा है? एए नहीं 22 बपन काल कहा है 22 बपन काल बहुत बढ़िया आलो चक्की आस्था के रचनाकार कौन है आलो चक्की आस्था एक किसकी रचना है डक्टर नगेंदर की नामवर सेंकी हजारी परसाथ दुवेदी या फिर राम बिलास सर्मा आलो चक्की आस्था के रचनाकार कौन है एक क्वेस्चन तो कई बार पूछा ज कि रचनाकार कौन है प्रश्णिक्रमान कापका साथ है और साथ में आपका उत्तर चला गया कि सर यह जो रचना है कि डाक्टर नगैंद्र की है ठीक है एक नम्मर आपका बिल्कुँ सही हो जाएगा डाक्टर नगैंदर वेरी गोड़ आंसा साथ का भी बता रही मुसरत ने साजी नामबार से बता रही क्यों बता रही हो भी नगेंदर की है ठीक है बांकी सबी लोगों ने सही बता है वेरी गोड़ तुलस्चिदास खंड काब्ब की रचेता कौन है तुलस्चिदास खंड काब्ब है ठीक है अब कब्ब की रचना का निराला तुलिसी रामधारिश ने दिनकर या फिर मैतली सरन गुप्त है और बहुत शारी लोग शही आंसर बता रहे हैं कि सरी तुलिसी दास जो रचना है तुलिसी दास बड़े निराले कभी थे कैसे कभी थे निराले ठीक है तो निराले से हो जाएगा यानि ये नम्मर आपका बिल्कों सही, एक नम्मर राइट आंसर, very good, दिनकर कौन बता रहा है, जो आकास जी दिनकर बता रहे, बहुत बढ़ी है, तुलसीदास दिनकर की रचना है, आकास आकास जी, बहुत बढ़ी ही सब देख रहे हैं, हम सब लोगों का, तुलसीदास ये कई बार बताया तुलशिदास निराले कभी है और ये निराले की रचना है खंड काब है कई बार पूछा गया अंगला देको डाक्टर रामकुमार बर्मा ने हिंदी साहित का आलोचनातमक इतिहास में चित्रन किया है बताइए कहां से कहां तक चित्रन किया है रामकुमार बर कालूचनात्मा कितिहास इसके रिचनाकार कौन है प्रश्न किर्मांक 9 में आपका उत्तर चेन करना है और 9 का अंसर हो जाएगा कि हिंदी साहित कालूचनात्मा कितिहास रामकुमार बर्मा का एगरन थे लेकिन आपसे बताना है कि ये 693 ESB से 1693 ESB तक क्यानी आपका उत्तर C नंबर ठीक है C नंबर आपका बिल्कुश है ये बहुत बड़ी आंसर C नंबर है ना Very Good 693 से 1693 तक के काल को इसमें दोस्तो इतिहास में चित्रन किया गया और ये हिंदी साहित का अलूचनात्मक इतिहास का रचना काल क्या है तो रचना काल है 1938 ठीक है इसमें भक्ति काल तक ही बरणन मिलता है भक्ति काल तक यानिकि ये गरंत जो है अधूरा गरंत है ठीक है कभियों के परी चयात्मक विवरण मैंने प्राया मिश्र बंदू बिनोध से ही लिए है यह कथन किसका है ये कथन किसका है ये कथन किसका है प्रश्न किरमांग को 10 में आप से पूछा गया है और 10 का राइट आंसर क्या हो जाएगा एक question पूछा गया था दोस्तों कि हिन्ली साहित का एक ऐसा गरंथ जिसे आधार स्तंब आज भी वो आधार स्तंब की तरह है है ना तो वो गरंथ कौन सा है वो गरंथ मिस्र बंदू बिनोद इसमें कितने कभियों का उल्लेख है लगबख 5000 कभियों की और यहां पर रामचंद्र सुकली भी आकर की कह रहे हैं कि जो कभियों के परीचे आत्मक विवरन हैं वो मैंने मिस्र बंदू बिनोद से ही लिये हैं ठीक है यहां पर रामचंद्र सुकली का अपन को यात कर ले ना इन्होंने ये कथन कहा है किसके बारे में मिस्र बंदू बि बिकास हुआ है खस से मागदी से सौर सैनी से या फिराचड से किस से हुआ है पहाड़ी हिंदी उपभासा का बिकास ग्यारा नंबर में आपको चेन करना है ग्यारा नंबर का आपका जो सही आंसर हो जाएगा कि सर पहाड़ी हिंदी पहाड़ी हिंदी एक खास है पहाड़ी हि खास है तो खस से इसका विकास होता है खस से ठीक है ये नमबर आपका बिलकुँ सही है मोहित जी सीक्यों बता रहे भाईया पहाड़ी हिंदी का एक खस माना जाता है खस से हुआ है खस लगाना है अपन को ढूडारी किसे कहते हैं ढूडारी जैपुरी को मालभी मेबाती या प्रबगेली को किसे कहते ढूंडाडी बहुत अच्छा क्वेस्चन है ढूंडाडी किसे कहते हैं और आपका उत्तर हो जाएगा जैपूरी ढूंडाडी किसे कहते हैं जैपूरी को यानि ये नम्मर आपका जैपूरी बिलकुँ सही हो जाएगा खड़ी बोली को मरदानी भासा किसने कहा है खड़ी बोली को मरदानी भासा किसने कहा है कि क्वेस्चन प्रश्ण किरमांक 13 में पूछा गया और 13 में तो आपका सही आंसर हो जाएगा किसर खड़ी बोली की बात करते हो तो शुनीती कुमार चटर जी शुनीती कुमार चटर जी यानि आपका उत्तर डी नमबर जो है बिल्कु सही है एक वोस्चन ऑ पको बताना है लाइक कर देना है एक बार वीडियो को अपने मित्रों तक और दोस्तों शबी लोग बताएंगे प्रश्न किरमांग को चौदा का आंसर और चौदा में आपका उत्तर हो जाएगा कि सर्देव नांगरी लिपी का जो मानकी करण हुआ है वो 1966 भी में केंद्रिय हिंदी निदेशा लाए यानि आपका उत्तर बी नमबर बिलकुर शाहिए बी नमबर ठीक है बहुत बड़िया अंगला क्वेस्टिकाल ना तो तद्यूगीन पराजित हिंदू पराजित की निरासा निरासा से उद्दुलित है और ना ही और ना ही इसलाम की प्रतिकिरिया है ये किसकी उक्ति है बताओ भक्तिकाल ना तो तद्यूगीन पराजित हिं पंद्रा है और पंद्रा का उत्र बताना है ये पिर्तिकिरिया है ये तो श्वभावेक ये तो श्वभावेक दैन है ये तो श्वभावेक है ठीक है ये क्वेस्चन आपको बताना है तो देखो बहुत शारे लोग क्या बता रहे पंद्रा का अंसर में पंद्रा का अंसर शेहनी जी, सुश्मा शुक्रला जी, बहुत बड़िया शुजाता जी, तो यहां पर आपका सही उत्तर होगा हजारी परसाथ दुवेदी, ठीक है, बक्ति आंदुर ना तो तद्यूगीन पराजे थी, न्दुजाती की इंदरासा का दोस्तों उधाय है, ना इसलामिक प्रिक किरिया का परिणाम है, यह तो श्वभावेक है, ना तो यह श्वभावेक माना है किसने, हजारी परसाथ दुवेदी, बी नमबर, इस प्रकार से भी आपका कॉस्चन आ सकता है, यहां पर उत्तर बी नमबर सही हो जाएगा, उत्तर अप भ्रेंश का आपको बताना है, कि उ परशन किरमांक 16 में, अब यहां पर थोड़ा सा अलग पूचा गया है, उत्तर अप भ्रेंश को पुरानी हिंदी किसने कहा, देखो कॉस्चन थोड़ा सा गुमाया गया, बाकी तो कॉस्चन सही है, उत्तर अप भ्रेंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है, यह कॉस्चन है, चार चतुर सें सास्त्री ने ग्रियर सन ने चंद्र धर शर्मा गुलेरी ने या फिर इन में से कोई नहीं तब आपका सीधा आंसर यहां पर जा रहा है कि सर उत्तर अप भरंश को पुरानी हिंदी तो कहा है किसने गुलेरी जी ने स्री नंबर सही हो जाएगा बहरी गुड है और साहित्य कब भरंश को किसने कहा है साहित्य कब भरंश को पुरानी हिंदी कहा है राम चंद्र सुकुले ने साहित्य कब भरंश को ठीक है बहुत बढ़िया अब यहां पर देखो 84 बैसनाओं की बारता के लेखा कौन है सरल कॉस्चन आसान कॉस्चन आप से पूचा गया ह किसी का भी गलत नहीं होनी चाहिए. 84 बैसनों की बारता, इसके रचनाकार कौन हैं? बताइए, शत्रा में ऐसे question, सरल सरल question अपने को गलत नहीं करना? एक भी question अगर गलत हो जाए तो दुख होगा. 84 बैसनों की बारता के लेखक कौन है? ये प्रश्निक रमांक 17 में बताना है और 17 का अंसर है गो कोल दास कौन माले जाते हैं बी नमबर यानि की गो कोल दास ठीक है बैरी गुड हिंदी नौरतनी के लेखक कौन है ये प्रश्निक रमांक 18 है और 18 में आपको उत्तर बताना है हिंदी नौरतनी के लेखक चैन करना है राइट अंसर चला जाता है आपका किसर हिंदी नौरतने जो की दोस्तो 1910 की रचना है सन भी याद होनी चाहिए आपका 10 नौरतने ठीक है नौ है ये कवर प्लस कर देना यहाँ पर 10 हो जाएगा 10 यादि 1910 और ये मिसर बंदू की रचना है यादि कि आपका डी नंबर बिलकुछ चाहिए ठीक है बेरी गुड सेउसें सेंगर और गिरियर्सन के साहे तितियास ग्रंतों के लिए आचार रामचंद्र शुकले ने आचार रामचंद्र शुकले ने किस सब्द का प्रियोग किया है सेउसें सेंगर और गिरियर्सन के साहे तितियास ग्रंतों के लिए आचार शुकले ने किस सब्द का प्रियोग किया ब्रत्ते संग्रह ब्रत्ते संग्रह ब्रत्ते संग्रह ब्रत्ते संग्रह ब्रत्ते संग् है और आपका उन्नीस में बता दिया है बहुत बढ़िया उन्नीस का बी ब्रत्य संग रहे ठीक है बी नम्मर है अंकित गुपता जी उन्नीस का ये ब्रत्य संदर भी संग रहे नहीं ये ब्रत्य संग रहे बिकल्प पढ़ो बांकी के बिकल्प भी अपन को पढ़ना है ठीक है बी नम्मर आपका सही है प्रतिवी राज रासों को किसने सर्व प्रतम बिबादा इस्पद गोसित किया है मैक्स मुलर ने मौतिलाल मेनारिया डाक्टर बुलर या फिर करनल टाड ने प्रतिवी राज रासों को किसने सबसे पहले बिबादा इस्पद गोसित किया था प्रश्न करमांक बीस का Neighसर और बीस में आपका सही आनसर चला गया और बिबादा इससपर सबसे पहले गोसित किया था किसने बहुत बढ़िया very good answer सबी लोगों का answer लगवक सही आरा कि सबसे पहले डाक्टर बुलर ने इसको बिबादा इस्पत गोशित किया सी नम्मर आपका सही हो जाएगा ठीक है प्रत्विराज रासों को हिंदी का पहला महा कब किसने माना और इसमें अध्यायों का नाम क्या है अध्यायों का नाम भी बताना है तो बताओ प्रत्विराज रासों को हिंदी का पहला महा कब किसने माना और इसमें अध्यायों का नाम क्या है बताएं प्रशने किरमांक 21 का आंसर आचार सुकलने शमय आचार दुवेदी शंकल पे गोरी चंद हीरा चंद ओजा सर्ग इनमें से कोई नहीं देखते हैं कौन कौन यहां अटकता है देखो कमला ठाकुर जी सी बता रही है बहुत बढ़िया और बताओ सत्यंद्र जी भी सी बता दिये इनने भी और बताओ कौन बता रहा है सी बता दिये कौन आर्ती बर्माजी बता दी सी ठीक है बहुत बढ़िया सी बता दिये सौरब बर्माजी ऐसा नहीं करना है प्रत्वी राज रासो जो कि हिंदी का पहला महा काब है इसको दोस्तों परतम महा का बाचार सुकले ने माना और इसमें जो सर्ग हैं या जो अध्याय हैं उन्हें समय कहा जाता है तो आपका उत्तर ये नमबर बिल्कुल सही हो जाएगा यहां पर ये नमबर सही हो जाएगा चरम ब्यक्ति बाद ही प्रियोग बाद का केंदर बिन्दू है एक अथन किसका है मैं यही चाहता हूँ दोस्तों कि जितने भी कॉस्चन आए जितने भी अपन कॉस्चन पढ़ रहा है उनमें से एक दो कॉस्चन आपके मुस्किल से अगर गलत हो जाएग तब आपकी तयारी सही है और अगर आप बहुत सारे कॉस्चन गलत कर रहे है आठ-दस कॉस्चन गलत कर रहे हैं तो आपकी तयारी में कमी है ठीक है चरम ब्यक्ति बाद ही प्रियोग बाद का केंदर बिन्दू है एक अथन किसका है प्रश्निक रमांक 22 का आंसर अपन को चैन करना है 22 में सबी लोग बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा 22 में चरम ब्यक्ति बाद ही प्रियोग बाद का तो बिलकुँ सही आंसर आया है कि सर इसमें लगा दो आप नाम वर्स हैं चरम ब्यक्ति बाद ही प्रियोग बाद का केंद्र बिंदू है ये कतन है नाम वर्स हैं का ठीक है बहुत बढ़िया भारतिय शूफी मुक्तह किस संप्रदाई से संबंदित माने जाते हैं इवादत से बिद्ध से वेसरा से या फिर वार करी से भारतिय जो सूफी है किस संप्रदाई से शंबंदित माने जाते हैं 23 का आंसर बताना है और 23 में आपका सही आंसर जा रहा है इसर जो भारतिय सूफी है ये मुक्तह वेसरा संप्रदाई यानि सी नंबर आपका वेसरा संप्रदाई बिल्कुँ सही हो जाएगा सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रभु जी तुम चंदन हमपानी एक किसकी काब पंगती है किसकी काब पंगती है सूर्दास की तुलशिदास की रेधास की या फिर गुरू नानक की प्रभु जी तुम चंदन हम पानी अब इतने जे चार गुरु दिख रहे हैं आपको चारों की जन्म भी आपको बताना है सूर्दास का जन्म कब हुआ तुलशिदास का कब हुआ रेधास का कब हुआ गुर पंक्ती है यह रियादास की है रियादास आपको पता है कि रियादास नाम देओ के बाद संत काब में दूसरा नमबर रियादास का आता है ठीक है अब बताओ इनके पूरे जन में बताना है फटाक से मिरगाबती को शूपी काब की प्रिथम रचना किसने माना है गिरियरसन न दुबेदी आचार दुबेदी ने आचार सुकल ने आचार राम कुमार बर्मा ने मिरगा बत्ती को शूपी काब की प्रिथम रचना किसने माना ये क्वेस्चन आप से पूछा गया बहुत ही अच्छा question है और सीधा answer जा रहा है कि सर्व मिरगाबती के जो रचनाकार है पहली बात तो यह है कि कुतुबन इसकी रचनाकार है ठीक है और आचार रामचन सुकल ने इस मिरगाबती को सूपी काब की प्रिथम रचना माना यानि आपका उत्तर C नमबर बिलको सही ह ठीक है सीजनों ने लगा है right answer very good चंदाइन को दूसरे किस नाम से भी सुईकार किया जाता है चंदाइन का अन्य नाम क्या है यह पूछा गया आपसे चंदाइन के रचनाकार भी आपको बताना है चंदाइन के रचनाकार कौन है और चंदाइन का अन्य नाम क्या है यह भी आपको लिखना है बताइए चंदाइन का नाम क्या है और आपका सीधा अंसर जा रहा है कि सर इसका जो अन नाम है वो अन नाम है लोर कथा या लोर कहा डी नमर सही है चंदाइन के रचनाकार कौन है बताइए चंदाइन के रचनाकार चंद हसीनों के खतूत एक किसकी रचना है चंद हसीनों के खतूत बढ़िया मुला दाउत की बैरी गुड़ चंद हसीनों के खतूत एक किसकी रचना है चार बिकल्प हैं चंद हसीनों के खतू कि रचना किसकी है प्रश्ने किरमांग को 27 की फुर 27 में चंद हसीनों के खतूत यह जो रचना है यह नमबर यानि कि पांडे बेचपन सरमा उगर की किसकी है पांडे बेचपन सरमा उपन्यास एतिहासिक नहीं है पुनरनवा, म्रगनाईनी, शन्यासी या फिर सेहनापती कौन सा उपन्यास एतिहासिक नहीं है 28 का अंसर और बहुती बड़िया प्रस्चन आपसे पूछा गया है पुर आपका उत्तर है कि वो उपन्यास है सन्यासी सन्यासी उपन्यास एतिहासिक नहीं है ठीक है पुनरनवा है म्रगनाईनी है शेह सेहनापती भी है ठीक है अब इनके पूरे रचनाकार भी आपको बताना है अब सन्यासी ये किसका दोस्तो उपन्यास है जली से बताओ शन्यासी उपन्यास किसका है उसके बाद खंजन नयन किस पिरकार का उपन्यास है पत्रातमक, जीविनी परक, आत्व, कथातमक या फिर इनमेंस कोई नहीं बहुत अच्छा कोईस्चन है और खंजन नयन आपसे पूचा गया प्रश्न किरमांक 29 में और 29 का सीधा अंसर जा रहा है कि सर ये जो खंजन नयन है ये जीविनी परक है बी नमबर बहुत बढ़िया सन्यासी ईला चंद्र जोसी जी का उपन्यास उपन्यास पूचा है तो ये जीविनी परक आपका बी नमबर सही है अंधा योग के रचनाकार कौन है अंधा योग के रचनाकार कौन है अंधा योग के रचनाकार कौन है बहुत ही बढ़िया है अपनने कई बार पढ़ा है कि सर अंधा है योग काई के बिना धरम के बिना तो धरम बीर भारती जी का रचना है दोस्तो अंधा योग प्यारी गोट ये बिलको सही है ये दोस्तो आपका ये खंजन नहीं सूर्दास के जीवन पर आधारित है ठीक है आचार रामचंद्र शुकल का सैद्दान्तिक आलोचना संबंदी गरंत कौन सा है चिंतामणी रश्म मानसा त्रिवेणी या पिर जाईसी गरंता वली आचार रामचंद्र शुकल का सैद्दान्तिक आलोचना संबंदी गरंत कौन सा है प्रश्न किरमांक 30 बन में और 31 में आपका आंसर जारा है क्या जारा है रश्मी मानसा ये सैद्दान्तिक आलोचना संबंदी गरंत है दोस् आपसे पूछा गया 32 का आंसर बताएं हिंदी रेखा चित्र का जनक के से माना जाता है यह आपका प्रश्न है और आपका सीधा आंसर जा रहा है हिंदी रेखा चित्र का जनक के से माना जाता है तो आपको पता है दोस्तो यह पदम से शर्मा को ठीक है इन्होंने एक पदम पर फंदी में रिपोर्त आजा के प्रिथम हस्ताक्षर कौन है ये आपको चेन करना अंसर अमरतलाल लांगर विश्नु प्रभाकर शियुदान से चोहान कनया लाल मिस्र प्रभाकर तो बताओ हिंदी में रिपोर्ट आज के प्रतम हस्ताक्षर कौन है प्रशने किरमांको 33 में और सभी लोगों को पता है कि सर हिंदी का प्रतम जो रिपोर्ट आज है वो लच्छमी व्यक्ती वस्तु या परिष्थितियां इस्थाई भाव को जागरत करती हैं उन्हें क्या कहते हैं संचारी भाव, उत्प्रेरक, अनुभाव या फिर विभाव क्या है फ्रशन किरमांको 34 में अच्छा क्वश्चन है क्वश्चन हमेशा आता है दोस्तो 34 का और 34 का आपको बताना हैं. बहुत ही बड़ीया question है. क्या कहते हैं उसे 34 में? देखो बहुत सारे लोग गलत करेंगे इस question को. दिखते हैं कौन कौन गलत कर रहा है? रेखात्रपाटी जी ने पहले ही गलत कर दिया. भाभी सिक्षी का जी भी गलत कर रहे हैं. सरोज जी ने भी गलत कर दिया और किसने बताया है मुकनत जी ने सही बताया very good मोहिद जी ने भी सही बताया अंकित गुपता जी very good बहुत बढ़िया कुमुद जी, पूजा जी बहुत सारे लोग लगभाग 80% लोगों ने गलत बताया आंसर जो ब्यक्ति बस्तुया परिस्तितिया इस्थाई भाव को जागरित करती है उन्हें कहते हैं दोस्तो बिभाव क्या कहते हैं बिभाव यानि आपका उत्तर D नमबर सही है क्या है D नमबर ठीक है D नमबर आपका सही है जो ब्यक्ति बस्तुया परिस्थितियां उनके बारे में पूचा गया क्योंने क्या कहा जाता है तो वो विभाव कहलाते संचारी भावों की संख्या कितनी है संचारी भावों की संख्या कितनी है 8, 33, 35 या फिर 9 संचारी भावों की संख्या कितनी है संचारी भाव याद हो गए किस-किस को याद हो गए पूरे संचारी भाव संचारी भाव किस-किस को याद है संचारी भाव और संचारी भाव होते हैं कितने 33 किस-किस को याद है संचारी भाव यह आपका यहाँ पर बी नम्मर बिल्कु सही है 33 सही है ठीक है और एक question आया था कि छल नामक संचारी भाव किसने माना दोस्तो तो देयो कभी ने देयो कभी ने छल नामक 34 भाव संचारी भाव माना भरत मुनी करत नाट सास्त्र में निम्नदे वैसे किस का किस अलंकार का वर्णन नहीं है उल्लेख नहीं मिलता किस अलंकार का उल्लेक नहीं मिलता आपको पता है दोस्तो कि भरत मुनी भरत मुनी ने कितने अलंकार माने हैं चार अलंकार माने हैं अब इस चारों अलंकार आपको पता होनी चाहिए कि कौन कौन से माने हैं ठीक है अब चार अलंकारों में नोंने कौन सा नहीं माना प्रश्न किरमांग 36 में 36 में सबी लोग बताएंगे और 36 में बहुत सारे लोग फिल गलत गलत करेंगे यहाँ पर कि भरत मुनी ने कौन सा अलंकार नहीं माना है तो देखते हैं कौन सा ही बता रहा है कौन सही बता रहा है तुक्का लगा रहा है पूरे शुश्मा शुकला जी ने सही बताया है बहुत बड़िया एक दो लोगों ने एक दो लोगों ने सही बताया यमाक है यमाक को दोस्तों इन्होंने अलंकार किसरे नहीं माना यानि बी नम्मर आपका सही हो जाएगा यमक ठीक है यमक को नहीं माना ठीक है अंगला क्वेस्चन देख लो यहाँ पर आजाओ जहाँ एक सब्दन एक बार आए उसके अर्थ भिन भिन हो बहाँ कौन सा अलंकार होता है प्रश्ण किरमांग 36 37 का बताईए सही है क्या 37 का आंसर आपको चेन करना है जल्दी बताए भटाक से 37 का आंसर आपको बताना है फिर इसके बारे में अपन चर्चा कर रहे हैं ठीक है यहां पर आपको जहां एक सब्दन एक बार आए और उसके अर्थ भिन हो तो बहाँ पर आपका 37 का उत्तर क्या हो जाएगा 37 यानि की 37 का आंसर और 37 में यहां पर यमा कलंकार हो जाएगा ठीक है डी नमबर आपका सई है very good इसके बारे में अपन चर्चा कर रहे है भी 36 नमबर का है ना ठीक है के हिंदी में रीती सिद्दान्त के प्रथम प्रस्तोता कौन है जल्दी से बताओ जल्दी से आपको बताना हिंदी में रीती सिद्दान्त के प्रथम प्रस्तोता कौन है तो आपको याद रख लेना है ठीक है इसको दोस्तों यहाँ पर सही कर लो यहाँ पर आपका सले सलंकार सही होगा ठीक है भरत मुनिकरत नाट सास्त्र में निनवन्यसी किस लंकार का उल्लेख नहीं किया इसमें यमाक है उपमा है दीपक भी है और रूपक भी है टीक है यह चार है इसलिये कि ऐसे आपका यहाँ पर सही हो जाएगा यह नम्मर आपका यहाँ पर सही इसको सही कर लो ठीक है उसके बाद अपन रहेने अमग पढ़ लिया हिंदी में रीती सिध्दान्द के प्रथम प्रुस्तोता आचार कौन है तो उत्तर है केस अउदास कौन है केस अउदास तो आपका ए नमबर बिल्कुँ सही है साधारनी करन का सिद्दान्त किसकी देन है साधारनी करन का सिद्दान्त ये किसकी देन है आपको बताना है भटनायक की भटनायक की या फिर भट लोलट या फिर संकोक की बताएं जल्दीशे फटापटसी चेन करना है आपको साधारनी करन का जो सिद्दान्त है कि किसकी दैन है साधारनी करने यानि कि 39 का उत्तर आपको चेन करना है बताएए खंजन नयन सूरदास के जीवन पर आधारे थे और मानस का हंस ये तुर्शी दास के जीवन पर आधारे थे ठीक है साधारनी करना का सिद्दान्त यानि की 39 का अंसर और 39 में आपको उत्तर हो जाएगा किसर भट नायक किसने भट नायक ये नमबर साहिए ये शिद्दान्त किसकी देन है एक नमबर आधा अंसर अनुकरण सिद्दान्त के प्रनेता है अनुकरण सिद्दान्त के प्रनेता कौन है क्रोचे रिचर्ड्स अरस्तू या फिर कॉलरेज पताएं अनुकरन सिद्दान्द के प्रनेता कौन है सभी लोगों को याद हो गया कि भरतमुनी ने कौन-कौन से चार अलंकार माने हैं कौन-कौन से माने हैं उपमा, ठीक है रूपक, है ना यामाक और दीपक, ठीक है यह अपन को याद रख़ते ना यह चार अलंकार माने कौस्चन हैं ऐसे ही आएगा आपका ठीक है उपमा, रूपक, एमाक और दीपक, ठीक है इनको याद रख़ते ना और अनुकरन सिद्दान्द यह चालीस का अंसर है चालीस में आपका सही अंसर जा रहा है किसर इसमें अरस्तु लगा दो यानि किसी नंबर लगा दो बहुत बढ़िया साहित ज्यानरासी का संचित को से यह किसकी उक्ती है साहित ज्यानरासी का संचित को से है किसकी उक्ती है यह बताना है एक तालीस में ठीक है और यहाँ पर आपका संचित कोस है और यहां पर आपका 41 में आंसर हो जाएगा दोस्तों यह महावी पिरसाद दुवेदी का कतन है बी नम्मर आपका बिलकु सही है बी नम्मर बैरी गोड रस्तूत्र के ब्याख्या कारों का सही अनुकरम क्या है 42 में बताइए 42 में आपको चेहन करना है और रस्तूत्र के जो दोस्तों रस्तूत्र जो दिया है वो किसने दिया भरत मुनी ने और इनके ब्याख्या कारों का क्रम बताना है तो क्रम में आपका सबसे पहले कौन हो जाएगे दोस्तों बताइए अब ये तो कट गए ये तो आपने काड़ दिया बच्चे दो अब बच्चे दो में कौन आएंगे सबसे पहले बताओ क्या हो जाएगा सही अंसर रसूत्र के ब्याख्या कारों में सुरी ये बी नहीं ये महाबीर परसाद दोवेदी हैं ठीक है साहित ज्यानरासी का संचित कोस है ये महाबीर परसाद दोवेदी का है बहुत बड़िया ये महाबीर परसाद दोवेदी अपन को याद कले ना महाबीर परसाद दोवेदी का ये साहित ज्यानरासी का संचित कोस है ठीक है और रस्यूत्र के ब्याख्याकारों में आपका उत्तर श्री नमबर सही है भट लोलट संकोक भट नायक अभीनवगुपत इसको याद रखते ना है संकोक भट नायक और अभीनवगुपत यह आते हैं इसको एक बार सही कर लो महावीर साहित ज्यानराशी का संचित कोस है कि महावीर प्रसाद दुवेदी यानी सी नमबर सही है अनुबाद करते समझ जिस भासा में अनुबाद प्रस्तुत किया जाता है जिस भासा में उसे क्या कहते दोस्तों अनुबाद के बारे में भी कहा गया कि अनुबाद करते समझ जिस भासा में अनुबाद प्रस्तु जाता है उसे कहा जाता है लक्ष भासा ठीक है डी नम्मर आपका लक्ष भासा राइट अंसर हो जाएगा डी नम्मर सही हो जाएगा बैरी गोट रसकलस का रचनाकार कौन है रसकलस का रचनाकार कौन है चवालीस में आपको चैन करना है रसकलस आपको पता है यह रीती गरंत माना जाता है दोस्तो हरियोद का रसकलस है ना और यह किसका गरंत है हरियोद यानि यह नम्मर आपका बिल्कुश है ठीक है आवारा मसीह में किसके जीवन का उल्लेख है आवारा मसीह में किसके जीवन का उल्लेख है आपको बताना है और किस किस को अभी जूनियर सुपर्टेट का मॉडल पेपर लेना है सभी साथ ही जूनियर सुपर्टेट का मॉडल पेपर ले ले आबारा मसिया किसके जीवन का उलेक है इसमें और यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा सरत चंद्र ठीक है इसकी रचनाकार कौन है तो विश्णू प्रभाकर है ना विश्णू प्रभाकर ये आपका ये नमबर बिल्कुस है ठीक है आदुनिक भारती आरभासाओं का बिकास किस से हुआ है रौमन से द्रिविन से अपबरेंस से या फिर इन्वे से कोई नहीं 46 का आंसर आदुनिक भारती आरभासाओं का बिकास किस से हुआ है चालीस में आपको चैन करना है चालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा आदुनिक भारती आरभासाओं का किस से हुआ है और आपका उत्तर है अपबरेंस से अपबरेंस से यानि स्री नमबर ठीक है आदुनि से हैं उसमें संघर्षी के कॉस्चन भी बड़ा आता है दोस्तों आपका 47 में और 47 का आपका राइट अंसर यहां पर हो जाएगा कि सर सा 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 हा यानि यह नमबर ठीक है इसको याद रखोगे उसके बाद भासा मुंसी के नाम से विख्यात हैं तो कौन विख्यात हैं प्रशन कि रमांग 48 में 48 में आपका राइट अंसर यहां पर क्या हो जाएगा भासा मुंसी के नाम से विख्यात हैं विख्यात हैं बासा मुंसी के नाम से जिनकी रचना कौन सी है प्रेम सागर कौन सी है प्रेम सागर ठीक है प्रेम सागर की रचना कार कौन है लल्लू लाल यानि कि आपका ये नमबर इभासा मुन्सी के नाम से विख्यात है बिभासा कहते हैं दोस्तों बिछिप्त भासा को विशिष्ट भासा को बोली को या फिर इन मैंसे कोई नहीं बिभासा कहते हैं तो बिभासा किसे कहते हैं बिभासा प्रश्न किरमांक पुनंचास का आंसर आपको चे भासा कहते हैं बोली को बोली को यानी सी नंबर ठीक है सी नंबर बैरी गोट कमल दीब जी अब आपको बताना है कौन सा लक्षण अबदी का नहीं है अबदी का कौन सा नहीं याके स्थान पर जाका प्रियोग वाके स्थान पर बाका प्रियोग लाके स्थान पर राका प्रिय लोग कौन सा लक्षन अबदी का नहीं है जल्दी से बताना है और जो भी हमारे साथी Master Cadder के Model Paper लेना चाहते हैं तो अभी Master Cadder के Model Paper में भी छूट है और जो भी Junior TET के Model Paper लाना चाहते हैं उनके लिए तो छूट है ही ठीक है 50 का अंसर बताना है और 50 का आपका हो जाएगा कि सर ना के स्थान पर रणा का प्रियोग यह नहीं है यह लक्षन अबदी का नहीं है यानि D का आपका बिलको सही हो जाएगा ठीक है अब दोस्तों अपन अंगली के लास में पढ़ेंगे इसके बाद की कॉस्चन ठीक है बहुत 10 प्रस्ण गलत हुए है वो थोड़ा सा और प्रेक्टिस करें थोड़ी सी दिन रात प्रेक्टिस करो अच्छा जितना टाइम मिलता है है ना क्योंकि एक दो प्रस्ण तो आपके समाहित हो जाएंगे 5-10 कॉस्चन आपके लिए गरत में ले जाएंगे ठीक है तो सभी लोग प्रेक्टिस करती रहें और आज के इस वीडियो के लिए दोस्तो इतना ही